Hello friends, new tech advice YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी image के background को कुछ ही सेकंड में Remove कर सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के, और इसके बाद आप उसके पीछे किसी भी background को कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। किसी भी image के background को Remove करने के लिए आपको किसी भी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं है। बस आपको अपने कंप्यूटर या फिर अपने mobile में किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और इसमें टाइप करना है remove.bg। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप जिस भी image का background Remove करना चाहते हैं आपको उसे अपलोड करना है। इसके लिए आपको अपलोड image के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, या तो आप कैमरे से photo को क्लिक करके अपलोड कर दीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पर कैमरे से photo को क्लिक करके अपलोड कर देता हूँ। जस्ट आपको एक photo क्लिक करनी है, इसके बाद फिर आपको ओके कर देना है। इसके बाद फिर यहाँ पर photo अपलोडिंग होना शुरू हो जाएगा। उसके कुछ ही सेकंड के बाद यहाँ पर आपके image का background Remove हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट हमारे सामने आ चुका है, मेरे image का background Remove हो चुका है। यह हमारी ओरिजिनल photo है, यह हमारा रिजल्ट है। अब जस्ट आपको यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर आपकी image यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। अब इसे हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे image का background Remove हो चुका है और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से Remove हुआ है। आप इस image को कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम एक और image का background Remove करके देख लेते हैं। तो इसके लिए जस्ट आपको अपलोड image के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद फिर आप ब्राउज़ के ऊपर क्लिक करिए और जिस भी image का आप background Remove करना चाहते हैं उस image को सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर मैंने image को अपलोड कर दिया है। अब आपके सामने यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है। आप देख सकते हैं मेरे image का background Remove हो चुका है। ये थी यहाँ पर ओरिजिनल photo और ये हमारा रिजल्ट है। जस्ट आपको डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी image डाउनलोड हो जाएगी। आप इसे ओपन करके देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे image का background Remove हो चुका है। अब चलिए हम इस image के पीछे किसी दूसरे background को लगा देते हैं। background लगाने के लिए आपको किसी भी थंबनेल मेकर एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो चलिए हम यहाँ पर पिक्सल लैब को ओपन कर लेते हैं। पिक्सल लैब को ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पर background सेलेक्ट करना है। background आप इस एप्लीकेशन के अंदर से भी चूज़ कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट गैलरी से भी इसे अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर गैलरी से एक background चूज़ कर लेता हूँ। इसके लिए आपको फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद फिर यहाँ पर आपको background सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद फिर आपको इसकी साइज़ सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद फिर आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका background आ गया है। अब आपको यहाँ ऊपर प्लस के निशान के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद फिर आपको फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपने जो इस image का अभी background Remove किया था उस image को सिलेक्ट कर लेना है। image सेलेक्ट करने के बाद इसे क्रॉप कर लेना है। उसके बाद फिर ओके कर देना है।
इसके साइज़ को थोड़ा सा छोटा कर लेना है। इसके बाद फिर आपको एक साइड में इसे लगा देना है इस तरीके से। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा background सेट हो चुका है। अगर आपको इसके अंदर कुछ टेक्स्ट ऐड करना है तो आपको वापस से प्लेस के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद फिर टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर टेक्स्ट आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं remove background इन सेकेंड। इसके बाद आपको ओके कर देना है। यहाँ पर आपका टेक्स्ट आ जाएगा। यहाँ से आप साइज के ऊपर क्लिक करके इसे साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद आप कलर के ऊपर क्लिक करके इसका कलर चूज़ कर सकते हैं, जो भी आप फॉन्ट का कलर रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आप फॉन्ट के ऊपर क्लिक करके इसका फॉन्ट यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। बस फिर यहाँ पर आपका फ़ोटो रेडी हो जाएगा। इस photo को सेव करने के लिए आप यहाँ सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर सेव एज image के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद सेव टू गैलरी के ऊपर क्लिक करके इस photo को आप सेव कर लेंगे। तो बस फिर इस तरीके से आप कुछ ही सेकंड के अंदर अपने image के background को रिमूव कर सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के, और उसके पीछे आप किसी भी दूसरे background को लगा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आपको video पसंद आया तो आप यूट्यूब पे लाइक का बटन जरूर दबाइए, साथ ही इसे अपने दोस्तों का भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी हेल्पफुल वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल दोस्तों इस video में इतना ही। video देखने का आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपको एक और नए video के साथ। जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.